दोस्तों नमस्कार और आप देख रहें न्यूजबकेट न्यूजबकेट में आपका स्वागत है फिल्म केरला स्टोरी को लेकर बहुत घमासान मचा हुआ है विमिन प्रदेशों में वेंड भी हो चुका है उत्तर प्रदेश में टेक्स फ्री भी हो चुका है और हम आगे हैं बनारस के कचैरी में अधिवक्त हैं अखलेश उपध्याजी इनसे बात करेंगे कि इस फिल्म में कितना दम है और क्यों विमिन प्रदेशों में इसको बैंड किया जा रहा है यह बताईए कि इस फिल्म को लेकर क्या कुछ कहेंगे प्रधानमंत्री फिल्म का प्रमोसन करने के लिए नहीं होता है प्रधानमंत्री अपने विकास के कारियों को देश की जनता के दुखदर्द को सुनने के लिए होता है अधिव फिल्म में क्या कुछ रखा गया है जिससे बहुत सारे बवाल मते हुए एक आरे यह फिल्म है फिल्म को अपने रंदेक्ять फिल्म में कुछ कमियां वहती है कूछ अच्छायाश्यां भी होती है कुछ जो उसमें बुरे बुरी बात है उससे सीख लेनी चाहिए जो अच्छी बात है उसको एड़ाप्ट करनी चाहिए तो इस सब चीजे फिल्म को फिल्म की तरह देखा जाए उसार ऐसे लोग कर रहे हैं कि इस फिल्म से धार्मिक दंगा फैल सकता है इस फिल्म से बहु बे तो एक फिल्म बनाया जाए जिससे एक फिल्म बनाया जाए चिन्मयानंद पे राम रहीम पे फिल्म बनाई जाए एक फिल्म कुल्दीप सेंगर पे बनाई जाए जितने भी बलातकारी संसकारी ब्राम्वन तथा कतित भाजपा के हैं उनके सारे कर्मों पे फिल्म बनाई कि लोग अपने बहुत बेटियों को इन हराम जादों से इन बलातकारियों से सुरच्छित रख सकें तो इसे बनाओ ना उसका प्रमोशन करो जागरूपता लाओ कि लेकि लिए बहुत सारे लोग करें कि यह कर नाटा चुनाव को लोग कर काफी प्रभावित करें और रहा है और प्रशार करो अपना वो अपना जो है विकास का काम गिना नहीं पा रहे हो तो आफ फिल्म इस्टोरी देखे चल रहे हो बजरंग वलिपेल मार गए तो लाओ पुल्वामाई स्टोरी लाओ उसको भी तो लाकर दिखाओ पब्लिक को कि हां हमारे यह कर्म है हम किस तरह से आए सत्ता में तो यह पिक्चर आयती बीवीसी को लेकर क्या कुछ कहें अब आपने सही याद दिला बीवीसी जाकुमेंटरी को आपने बहन कर दिया उसको भी दिखाओ ना कि तुम्हारा बिवथ शहरा कैसा है कैसा है आपका च Алतर है कैसा आपका चरित्र है है और EDzos देखना ना चाहिए इसको लेकर कोई मन में विभाद नहीं पालना चाहिए न कोई भ्रहम पालना चाहिए तो हब क्या कहेंगेश फिल्म को लेकार फिल्म घतिया किसम की फिल्म है और कुwhy तस्ट्रिपला करने के लिए यह ब्रिक्लान अप्रेरी फिल्म और कुछ नहीं और जैसे काश makes Twitter avent कस्मीर फाइल्स का पर्मोसन किया केरला इस्टयूरी का प्रमोसन किया अब बीवीसी जाकुमेंट्री को बεν कर दिया था कर दीभिवीसीं को लोगतंत्र है लेकिन लोगतंत्र बचा कहां तो इस चल रही है कि हमारी अच्छी छवी देखो हमारी अच्छी छवी कहो हमको अच्छा कहो ने तुम मार दिये जाओगे काइच दिये जाओगे जेल में जाल दिये जाओगे धमकियां आती हैं लोगों को जहां पर हारने लगते हुआ मरने मारने की बात करते हैं ये बता दीजिए ये कहीं भी किसी भी ये लखसन में अपने बिकास के कारियों को गिनाते हैं या ये जानने का प्रयास करते हैं कि यहां की लोकल जंता के यहां ये रैली करने जाते हैं जानना चाहते हैं कि यहां की जंता को क्या परसानी आ है अपना ही दुखडा रोने लग गया हमको यह किया गया हमको वो किया गया अरे तुम कर्म ही क्यों ऐसा करते हो गाली सुनने लाइग आज तक आप ही बता दीजिए कि सुदंतर भारत के इतिहास में कौन सा इसा परधानमंत्री हुआ जो इतनी गालियां खाया है है और उसम लगे है आप एक जगह रोड़ों के जुजरात के चुनाओं में कहते हैं चिमुझे रोज एक किलो दो किलो घ्लो गालियां मिलती हैं एसाव जरह अपने वादे को पूरा कर दीजिए जब एक दो घ्लों गालियों से अपको मिलती है इनर्जी मिलती है तो आप उप आप सुन रहे थे अखिलेश पैधाय जी थे जो अधिवक्ता है और इनों ने जो भी फिल्म थी उसको लेकर इनों ने यह कहा है कि जो फ़र्स मुनरजन के लिए फिल्म बनाई गई है लेकिन जिस तरीके से बिभिन प्रदेशों में इसको बैंड कर दिया गया है देखना दि कि पूरी खबर विस्तार से अमारे न्यूजबकेट की मैगजीन में हमारी इमागजीन को मुफ्ट में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर इसके अलावा रोज की ताजा खबरों के लिए अमारे यूट्यूब चानल को तुरन सब्सक्राइब करें